सीधर लेके चलते हैं आपको वहाँ पर इनकी मांग है कि आखिर अर्विन के जिवाल चुप क्यूं है क्यूं कुमार विश्वास पर ना तो कोई काम कारवाही कर रहे हैं ना ही अपनी चुपी तोड़ रहे है कर रполож liches आखिर विजर ना ही इचया डा बनला सकाफी मांग एफिरस ना कि कॉना है कि जाखिए ख argument कि मांग तोसंचाइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएर लोगारओ रहे हैं पर मतנס Docker ना हовал इंकाइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए घ कि अर्विन केजिवाल के घर के बाहर बीजेपी का महला संगठन एक अत्रत होकर प्रदरशन कर रहा है इनकी मांगें कि आकि क्या वज़ा है कि अर्विन केजिवाल ना तो अपनी चुप्पी तोड़ रहे है ना ही कोई कारभाई कर रहे है कुमार विश्वास के खिलाफ जिस तरीके से एक महला नहाल फिलाल कुमार विश्वास के खिलाफ बकाइदा एक कम्प्लेन लिखाई है महिला आयोग में उसके बाद इस चीज़ को लेकर सवाल खड़े हो रहे है यानि कि इस पूरे मामले ने ना सिर्फ राजनेतिक तूर ले लिया है इस पूरे मामले ने अब जो घटना करम एक्तियार कर लिया है उसमें अर्विन के इजरिवाल से ये मांग की जा रही है कि क्यों दिल्ली के मुख्यमंत्री पार्टी के इतने बड़े नेता अर्विन के इजरिवाल इस पूरे मामले पर खामोश है बीजेपी की महला कारकरता यहां पर आई हुई है उनके घर के बाहर मौशूद है और हंगामा खड़ा कर रही है ये देखिए हंगामा भी है और एक पुलिटिकल तमाशा भी इन तस्वीरों को देखकर आप क्या कहींगे अर्विन केसिवाल के घर के बाहर पुलिस का जमावणा और यह पुलिस इस महला को नीचे बैरियर से उतारती हुई बैरियर क्रोस करने के कोशिश और यह महला का प्रयास है कि एक और महला को उपर चड़ाएदा है लेकिन यह क्या करना चाती है क्या प्रयास करनी है प्रदर्शन अपनी जगे है लेकिन यह प्रदर्शन हो रहा है उस पार्टी के नेता के खिलाग जो की अपने धरना प्रदर्शनों के लिए जानी जाती लेकिन आज खामोश है वो पाटी बलकि उनके नेता अर्विन के जिवाल खामोश है यह देखे वो महिला उपर चड़ती है और फिर दूसी तरफ पुलिस उसको अपनी तरफ खीश लेती है और कहती है कि ऐसा प्रदर्शन और यह सब करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है उनके लेकिन आवश्यक्ता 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 नहीं है